सांश्री में आप सभी का स्वागत है आईए नजदालते हैं आज की खास ख़बर करें तीनो खान मिलकर भी पचार नहीं पाए सनी देवल को बॉलिवुड के ऐसे कई सूपर स्टार हैं जिनकी फिल्में बॉक्स आफिस पर सूपर हिट होती हैं इतना ही नहीं उनकी फिल्में तो कमाई के कई रिकॉर्ड तक तोड़ती हैं इस लिस्ट में बॉलिवुड के खान्स यानि शारुक खान, सल्मान खान और आमिर खान सबसे आगे हैं इनकी फिल्में रिलीज होने का मतलब होता है ब्लॉक्बस्टर होना लेकिन इन तीनो खानों में इतना दम आज तक नहीं आ पाया कि ये तीनो खान्स मिलकर सनी दियोल की एक फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ सके सनी दियोल ने अपने अभिनय केरियर के दरान कई सूपर हिट फिल्म्स दी हैं उन्होंने तो ब्लॉक्बस्टर फिल्में भी दी हैं लेकिन आज तक बॉलिवुड का कोई भी एक्टर उनकी एक फिल्म का रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाया है जी हाँ हम बात कर रहे हैं सनी दियोल के फिल्म गदर की इसका रिकॉर्ड कोई नहीं तोड़ पाया है आपको बता दें कि 2016 में आई आमिर खान की फिल्म दंगल ने दुनिया भर में 2000 करोड की कमाई की थी लेकिन इसके बावजूद सनी दियोल की गदर का रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाई थी वहीं दवंग सल्मान खान और किंग शारू खान अपनी फिल्मे सूपर हिट कराने का दम तो रखते हैं लेकिन इस मामले में सनी दियोल से पीछे रह गए इन दोनों के फिल्म का रिकॉर्ड सनी दियोल की गदर से काफी दूर है साल 2001 में आई सनी दियोल की गदर ने उस वक्त काफी अच्छी कमाई की थी इतना तो आज तक भारतिय सिनमाई इतिहास की किसी भी फिल्म ने कमाई नहीं की गदर उस समय की सबसे ब्लॉकबस्टर फिल्म थी बॉलिवुड के इतिहास में गदर की टिकेट सबसे जादा बिकी है जब यह फिल्म रिलीज हुई थी उस समय इस फिल्म की 1,18,46,153 जितनी टिक्टे बिकी थी यदि आज के अंकों में देखा जाए तो सनी दियोल की फिल्म गदर ने 5,000 करोड का आंकड़ा पार किया था यही कारण है कि गदर का रिकॉर्ड आज तक कोई नहीं तोड़ पाया सांच टीवी की खास रिपोर्ट सांच टीवी सबसे आगे सबसे पहले बने रहे हमारे साथ पलपल की खबरों के लिए